नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि फिल्म laal singh chaddha लगातार जो है अब अपने हर कदम फ्लॉप होने की तरफ बढ़ाती नजर आ रही है। जिस तरीके से laal singh chaddha का कलेक्शन देखने के लिए मिल रहा है और जिस तरीके से laal singh chaddha Aamir Khan की फिल्म Box Office पर पिटती नजर आ रही है, इसे लेकर अब लगातार बॉलीवुड के कई सारे स्टार्स की प्रतिक्रिया भी देखने के लिए मिल रही है। चाहे ऋतिक रोशन हो, नेहा धूपिया हो या फिर बॉलीवुड के कई और सेलेब्स हो, जिनसे इसी पर सवाल पूछे जा रहे हैं कि आखिर laal singh chaddha इस तरीके से फ्लॉप हो रही है, Boycott किया जा रहा है, आखिर इस पर क्या इसके पीछे का कारण है। अब इसी पर प्रतिक्रिया जो है एक तो आई है। आपको बता दें mukesh khanna की, mukesh khanna जी जो है अपनी बातों को बेबाकी से सामने रखने के लिए जाने जाते हैं। mukesh khanna जी film industry का एक अभिन्न अंग है, 40 साल इस इंडस्ट्री में रहे हैं, लेकिन इसके बाद भी आपको बता दें कि बॉलीवुड की कड़वी सच्चाइयों को वो सामने रखते नजर आए थे। बॉलीवुड के अंदर जिस तरीके से चीजें होती है, जिस तरीके से काम होता है, उसकी आपको बता दें कि अनफिल्टर्ड सच्चाई को उन्होंने सामने रखा था। और अब ऐसे में mukesh khanna किससे भी सवाल पूछा गया, उनसे एक इंटरव्यू के दौरान सवाल पूछे गए कि laal singh chaddha के रिलीज से पहले Boycott ट्रेंड कर रहा था, laal singh chaddha के रिलीज के बाद फिल्म जो है फ्लॉप होने के कगार पर आगे बढ़ रही है, तो इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? इस पर प्रतिक्रिया देते हुए mukesh khanna ने साफ तौर पर यह बताया कि अगर ये फिल्म को नहीं Boycott किया जाता तो प्रोटेस्ट जो किया जा रहा था वो व्यर्थ हो जाता, यानी इस फिल्म को Boycott करने के पीछे जो प्रोटेस्ट है वो जो है काफी अहम रखा। उन्होंने कहा कि हिंदू अब जाग चुका है, उन्हें अपनी गलती रियलाइज हो चुकी है, उन्हें पता है कि सोशल मीडिया का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, सोशल मीडिया पर अपनी आवाज को उठा सकते हैं, सोशल मीडिया पर अपनी बातों को रख सकते हैं और अभी वो यही कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुझे ये अच्छा नहीं लगता है कि आज के वक्त में जो लोग हैं वो आज के वक्त में मुझे ये अच्छा नहीं लगता है किसी भी डायरेक्टर की फिल्म जो है वो फ्लॉप हो जाए, क्योंकि डायरेक्टर बहुत मेहनत से उस फिल्म को बनाता है। इस फिल्म को laal singh chaddha को भी जिस डायरेक्टर ने बनाया काफ़ी समझदार इंसान ने बताया, लेकिन अब उन्होंने ये साफ तौर पर एक मैसेज जो है वो कन्वे कर दिया है। ये मैसेज ये स्पष्ट है कि हिंदुओं से अगर आप पंगा लोगे तो आपको ये भारी पड़ेगा। अगर हिंदू धर्म के लोग में एकता की कमी थी, लेकिन अब उनमें वो एकता देखने के लिए मिल रही है। अब उन्होंने ये मैसेज क्लियर कर दिया है कि अगर आप हिंदुओं से पंगा लोगे तो आपकी फिल्म जो है इसी तरीके से Box Office पर पिटेगी, क्योंकि हम आपकी फिल्म को नहीं देखेंगे। पहले जो हमारे कल्चर था अतिथि देवो भव, उसके हमने मुगलों को आने दिया, हमने और जो फॉरेनर्स थे उनको भी आने दिया, और फिर आके उन्होंने जो है हमारे एकता की कमी की वजह से हमारे पर राज किया। लेकिन अब उस गलती को जो है रियलाइज कर चुके हैं। उन्होंने कहा कि वक्त बदलता है, सोच बदलते हैं, सोच विचार बदलते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन बदलता है, कॉन्स्टिट्यूशन में भी बदलाव करना चाहिए, क्योंकि आज के वक्त में जो है अब जो सोच है वो बदल चुकी है। आज के वक्त में अगर आप अपमान करेंगे तो उस अपमान का आपको हर्जाना भी भरना पड़ेगा। आज के वक्त में चीजें जो है पहले से बदल चुकी है। उन्होंने कहा कि Box Office collection की बात कही जा रही है, वो उन्होंने जो है वो अच्छा नहीं है, ये मुझे पता चला है। अगर फिल्म काम नहीं कर रही है, अगर फिल्म फ्लॉप हो रही है, तो मेरा मानना है कि कहीं ना कहीं इसके पीछे जो है वजह रही है। उन्होंने पीके का जिक्र किया, उन्होंने पीके में उन्होंने खुलेआम हिंदू धर्म के देवी देवताओं का मजाक उड़ाया, उसके बाद भी उनके जो है बयान आने के बाद पीके हिट हो गई। इसके बाद इनकी एक और फिल्म आई दंगल, वो हिट हो गई। लेकिन अब लोग जो है समझने लगे हैं, अब लोगों को समझ आ गया है कि सोशल मीडिया पर उनकी आवाज़ उठाने की ज़रूरत है। इसके बाद आपको बता दें, पत्रकार ने सवाल पूछा कि पहले जो है लोग इस तरीके से Boycott कहिए या फिर इस तरीके से फिल्मों को ट्रेंड करवाने के लिए इस तरीके से मुद्दे बनाया करते थे ताकि ये अंदर हो, लोगों की क्यूरियोसिटी हो कि आखिर फिल्म के अंदर कंटेंट क्या है, आखिर क्या कंटेंट है जिसके वजह से लोग जो है फिल्म को इस तरीके से बोल रहे हैं और बस बनाने की कोशिश की जाती थी। लेकिन अब ये जो नमूना था, अब ये जो कहीं ना कहीं आप स्ट्रैटेजी था, अब ये bollywood पर बैकफायर कर रहा है। अब लोग जो है समझते हैं कि ये फिल्म अगर Boycott हो रही है, ये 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 रीजन की वजह से हो रही है, इस तरीके के बयान दिए गए और एकजुटता देखने के लिए मिलती है और इसके बाद इस तरीके की फिल्म जो है बुरी तरह से पिटती नजर आती है। उन्होंने कहा कुछ डायरेक्टर्स का, काफ़ी अभिमानी हो गए थे, कुछ लोग ओवर कॉन्फिडेंट हो गए थे, उन्हें उन्हें लगता था कि जो है सारी चीज़ें हमारे हिसाब से हो रही है। उन्होंने कहा कि ये थोड़ा जो है क्रिटिकल भी है, जो पहले कभी नहीं हुआ। कई सारे जो प्रो, जो प्रोजेक्ट्स थे उनको लेकर प्रोटेस्ट हुए, पद्मावत हो, लक्ष्मी हो, तांडव हो, लेकिन यह पहला ऐसा केस था जिसमें पुरानी बातों को उठाकर विरोध हो रहा है। किसी ने Laal Singh Chaddha का एक फ्रेम नहीं देखा था, तब से ये विरोध हो रहा है। यानी साफ तौर पर हिंदू आहत थे और जो है इसका असर देखने के लिए मिला है कि आज ये सारे जिस तरीके से ट्रेंड हो रहे हैं, जिस तरीके से फिल्मों को Boycott किया जा रहा है, इससे बात साफ हो गई है कि ऐसा लग रहा है आज जैसे हिंदू अचानक अब जाग गए हैं और अब किसी भी तरीके की बदतमीजी कहिए और किसी भी तरीके की जो है गलत तरीके से अपमान करना, उसे अब बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं mukesh khanna जो है काफ़ी अपनी बातों को बेबाकी से रखते हैं और इस बार भी उसी तरीके से अपनी बात को सामने रख रहे हैं। उन्होंने कहा कि जो भी हो रहा है उन्होंने सही उसको करार दिया कि कहीं ना कहीं ये जो है प्रदर्शन जो हुआ उसको उन्होंने कहा कि कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई है उनके पुराने बयान से। उन्होंने कहा कि मेरा हमेशा से ऐसा मानना रहा है कि बिना देखे किसी फिल्म का जो है बहिष्कार और Boycott नहीं करना चाहिए, लेकिन मुझे महसूस हो रहा है कि अब हिंदू समाज जो है जाग गया है। उन्होंने कहा कि अब मुझे लगता है कि हिंदू अब जाग चुके हैं, हमारी हिंदी film industry की इमेज की काफ़ी अहमियत है, लेकिन अगर आपके एक्शन ऐसे हैं जैसे दर्शकों को दुख पहुंचता है तो आपका Boycott शुरू जो है हो जाता है। अगर आप कोई गैर जिम्मेदाराना हरकत करते हैं तो लोग भड़क जाते हैं। धोनी का उदाहरण लीजिए, उन्होंने कहा था कि विश्व कप जीतने पर जनता उन्हें बेहद प्यार देती है, लेकिन बुरा खेलने पर उनके पुतले भी जलाए जाते हैं। तो साफ तौर पर उन्होंने कहा कि अगर आप जैसा करेंगे आपको ऐसा भरना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि मैंने हमेशा ऐसा ही माना है कि फिल्म देखनी चाहिए, लेकिन अब मुझे लगता है कि ऐसा महसूस हो रहा है कि अब हिंदू समाज जाग रहा है। हम कभी अपने धर्म को गंभीरता से नहीं लेते हैं, लेकिन अब उन लोगों का विरोध हो रहा है जिन्होंने पहले नहीं जो है होता था। इन परिस्थितियों को देखकर कुछ हिंद, लोग हिंदुओं को सांप्रदायिक कह रहे हैं, लेकिन हिंदू करे तो सांप्रदायिक और बाकी करे तो कुछ नहीं, ये सही बात नहीं है। Laal Singh Chaddha के खिलाफ ना विरोध जताते हुए mukesh khanna कहा, मैं इस प्रोटेस्ट को सपोर्ट करूंगा, जब तक आप दंड नहीं देंगे तब तक अपराध अप, जो है अपराधी अपराध करना नहीं छोड़ता। पीके फिल्म के भी को में भी उन्होंने ऐसी ही बात कही थी, अगर इन लोगों को सबक सिखा दिखा सिखाना है और नुकसान दिलाकर सीख देनी है तो दीजिए, दंड का दर्द दीजिए, दंड का भय दीजिए। तो आप साफ तौर पर देख सकते हैं उनके यही कहना है कि प्रोटेस्ट, अगर ये फिल्म फ्लॉप हो रही है तो ये प्रोटेस्ट का नतीजा है, अगर ये फिल्म फ्लॉप हो रही है, पिट रही है तो ये प्रोटेस्ट का नतीजा है और ये होना भी चाहिए, क्योंकि उन्होंने एक वक्त पे जो है गलत बोला है, उन्होंने एक वक्त पे जो है सारी चीज़ें की है, हिंदू देवी देवताओं का अपमान किया है और आज हिंदू समाज जाग गया है। आज हिंदू समाज समझ चुका है कि अगर आप गलत बोलेंगे, अगर आप गलत कहेंगे तो फिर आपको ये झेलना भी पड़ेगा। अगर आप कहते हैं, कोई बयान देते हैं और आपको लगता है कि हम सब कुछ ले सकते हैं, लेकिन आपको ये समझना होगा कि हर धर्म ऐसा नहीं है। पहले लोग इसको लेकर नहीं समझते थे, लेकिन अब लोग जो है समझने लगे हैं। अब उनका ये मानना है कि अब हिंदू समाज जो है जाग चुका है और उनका यही मानना है कि अब अगर आप किसी भी तरीके से हिंदू देवी देवताओं का अपमान करेंगे, अगर आप जो है जो है चीज़ें बोलेंगे, गलत बोलेंगे, तो इसका आपको जो है फर्क देखना पड़ेगा, इसका असर जो है आपको झेलना पड़ेगा, इसका दंड जो है आपको झेलना पड़ेगा, क्योंकि अब हिंदू ऐसी चीजों को नहीं सहेगा, अब हिंदू ये नहीं सहेगा। और उन्होंने कहा कि इन सबको जो है अब सबक सिखाना है। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से laal singh chaddha जो है ट्रोल हो रही है, उससे उन्होंने कहा कि सबक इन्हें सिखाना बहुत जरूरी है। अभिनेता ने कहा कि laal singh chaddha के विरोध में बोल रहे लोगों की कुछ क्लिप है। इसके बाद उन्होंने कहा कि वो फिल्म अपने मनोरंजन के लिए देखते हैं, कुछ शिक्षा पाने के लिए जो वर्षों से हो रहा है, लेकिन विरोध किस बात की है, हमारी film industry छवि बहुत जरूरी है। लेकिन उन्होंने कहा कि Aamir Khan को एक बचकानी बात कह दी और मेरी पत्नी ने रात को कहा था कि हम इस देश से खुश नहीं हैं। आमिर की इस बातों पर देश ने कहा था कि जाए और पाकिस्तान में रहे। लोगों की यह प्रतिक्रिया जो है आम है। मुकेश ने कहा कि मैं, मैं हमेशा से चाहता हूं कि फिल्म को देखे बिना Boycott मत कर, लेकिन मैं महसूस कर पा रहा हूं कि हमारा हिंदू समाज अब जाग गया है। हमने कभी अपने धर्म को सीरियसली नहीं लिया, लेकिन अब ऐसे लोगों का विरोध हो रहा है जिन्होंने आज तक जो है हमें हमें सीरियसली नहीं लिया। इस स्थिति को देखते हुए दूसरे धर्म के लोग कह रहे हैं कि हिंदू लोग सांप्रदायिक क्यों हो रहे हैं, हिंदू करता है तो सांप्रदायिक, दूसरा करता है तो नहीं, ये कोई बात नहीं हुई है। तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि लगातार जो है इस तरीके से अब उसको सपोर्ट कर रहे हैं, कह रहे हैं कि सही है अगर इस तरीके से प्रोटेस्ट हो रहा है और फिल्म अगर फ्लॉप हो रही है। तो ऐसे में हमने आपको बताया कि किस तरीके से mukesh khanna का बयान और किस तरीके का रिएक्शन जो है laal singh chaddha के ऊपर रहा। अब ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मुद्दा क्या था और अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।